हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए सीरीज में जिस की है हमारा ज्ञान सेतु का ही। आपको पता है कि हम ज्ञान सेतु के वीडियो पहले भी बनाते आ रहे हैं और पहले हम इसमें चार वीडियोज बना चुके हैं, जो कि आपके ज्ञान सेतु के सुबोध पाठ्य पुस्तक पर आधारित है और यह सुबोध पाठ्य पुस्तक के भी गणित पे आधारित है। गणित कार्य पुस्तिका अभी हम पढ़ रहे हैं, जिसपे कि इससे पहले हम भी वीडियोज बना चुके हैं और यदि आपने उन वीडियोज को नहीं देखा है और तो उन वीडियोज को देख लें। और वीडियो शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तो मेरे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके को यह भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हम जो भी वीडियोज़ को बनाएं वो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके और आप उन वीडियोज़ की सहायता से अपनी जो पाठ्य पुस्तक मिली गई है स्कूल में या फिर आपको जो कार्य पुस्तिका दी गई है आप उसे अच्छे से भर सकें और जिसके कारण स्कूल में आपको अच्छे नंबर मिले। तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का वीडियो आपको पता है कि पहले अभ्यास कार्य पत्रक उन्नीस, अभ्यास कार्य पत्रक बीस, इक्कीस और बाईस को देख चुके हैं। तो आज हम देखेंगे अपना अभ्यास कार्यपत्रक तेईस, जो कि हमारा अभ्यास कार्यपत्रक तेईस है और यह इसका पेज नंबर है सत्ताईस। तो आज हम अभ्यास कार्यपत्रक तेईस पेज नंबर सत्ताईस को पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए पहला सवाल पढ़िए आप लोग मेरे साथ। तो पहला सवाल दिया है कि चित्रों की मदद से भिन्नों को जोड़ कीजिए। तो देखिए नीचे आपको कुछ चित्र दिए गए हैं और उसके बगल में भिन्न दिए गए हैं और आपको बताना है कि चित्रों की मदद से उन भिन्नों को हमें जोड़ना है। तो ये बहुत ही आसान है, चलिए देखते हैं ये कैसे होगा। तो आप जब पहला सवाल देखिएगा तो देखिए पहले सवाल में आपको यहाँ पे दो चित्र दिए गए हैं जो कि रंगे हुए हैं। तीसरे सवाल में एक चित्र दिए हैं जो कि रंगे हुए हैं और आपको बीच में साइन दिया हुआ है जोड़ का, मतलब कि आपको इन दोनों चित्रों को जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे आपको दो चित्र रंगे हुए हैं और एक तीन, टोटल कितने चित्र रंगे हुए? जी बिल्कुल, टोटल तीन चित्र रंगे हुए दिए गए हैं। तो अब तीन चित्र को रंग लीजिए। तो एक चित्र मैंने रंग दिया, दो और ये हो गया तीन। आप इसे अच्छे से कलर कर लीजिएगा। तो ये तीन चित्र को मैंने रंग दिया। तो जब मैं इसे और इसे जोड़ूंगा तो यही बनेगा, लेकिन अब हमें इसे भिन्न के रूप में लिखना है। तो आप लोगों को पहले बता चुके हैं कि इसे भिन्न के रूप में हम कैसे लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन चित्र रंगे हुए हैं, पता है कि जितना भाग कलर होता है उसको हम ऊपर में लिखते हैं, तो तीन हो गया। और फिर टोटल इसमें कितने भाग हैं, तो टोटल एक दो तीन और चार भाग हैं, तो नीचे हम लिख देंगे चार। यहाँ पे मेरा हो जाएगा तीन बटा चार और इसमें मेरा तीन जो भाग होगा वो रंगा हुआ होगा, तो इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर इस प्रकार से होगा तीन बटा चार और एक तीन भाग इसमें आपको अच्छे से रंग देना है। तो चलिए अब अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल दिया है कि चित्र बनाकर नीचे दिए गए सवाल को हल कीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमें सवाल दिए गए हैं, हमें इन सवाल को बोलना बोला गया है कि इन सवाल को आप चित्र बना के हल कीजिए। तो चलिए इसे चित्र बना के हल करते हैं। तो आपको बताए थे कि नीचे जितना रहता है उतना चित्र में टोटल भाग रहता है और ऊपर में जो रहता है उतना भाग मेरा रंगा हुआ होता है। तो देखिए इसमें दो जोड़ हैं, मतलब कि मुझे दो चित्र बनाना पड़ेगा। तो मैंने एक और एक दो चित्र बना लिया। ध्यान रखिए कि आपको दोनों जो चित्र बनाइएगा वो दोनों चित्र आपका बराबर ही होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे दो चित्र बना दिया। अब देखिए दोनों चित्र में कितने भाग हैं, तो अब बोलिए कितने भाग हैं, तो पांच भाग हैं। तो चलिए इनमें पांच भाग हम ड्रॉ करते हैं, एक दो तीन चार और एक, पांच भाग। अब इसे बराबर बराबर ड्रॉ कीजिएगा, बराबर बराबर में खींचिएगा, तो एक दो तीन चार और एक, पांच भाग दोनों में हो गया। अब देखिए पहले में मुझे दिया है कि इसमें पहले में कितना भाग कलर किया हुआ है, कितना भाग रंगा हुआ है, तो हाँ, तो पहले में दो भाग रंगे हुए हैं। तो चलिए पहले में दो भाग रंग लेते हैं, तो एक और एक, इन दोनों भाग को मैंने रंग लिया। तो पहला में दो भाग रंगा हुआ था, दूसरे में देखिए एक भाग को रंगा हुआ है, तो एक भाग को मैंने रंग दिया। और हमने यहाँ पे क्या किया है, मैंने यहाँ पे इन दोनों को जोड़ा है, तो बीच में कौन सा चिन्ह होगा, बीच में प्लस का चिन्ह होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देना है बराबर, क्या देना है, बराबर। तो फिर देखिए दोनों को जोड़े, तो फिर जो जोड़ने के बाद आएगा उससे भी आपको एक चित्र से दिखाना है। तो मैंने यहाँ पे एक चित्र बना लिया। तो देखिए नीचे पाँच है तो इसमें भी पाँच ही भाग आपको बनाने हैं। तो एक दो तीन चार और एक, पाँच भाग हो गए। आपको सभी भाग को ध्यान रखना है कि सभी भाग बराबर बने। तो देखिए पहले में दो भाग का रंगा हुआ है, दूसरे में एक है, मतलब टोटल कितने भाग रंगे हुए हैं जी, बिल्कुल टोटल तीन भाग रंगे हुए हैं। यहाँ पे हम तीन भाग को रंग लेंगे, एक हो गया, दो और एक तीन। आप इसे पेंसिल से अच्छे से रंग लीजिएगा, तो यही इसका जो आंसर होगा कि इसमें तीन भाग रंगे होंगे। अब देखिए तीन भाग रंगे हुए हैं, तो जितने भाग रंगे हुए हैं उसे हम कहाँ लिखते हैं, जी हाँ, उसे हम लिखते हैं ऊपर में। तो यहाँ पे मेरा हो जाएगा तीन बटा, और जो टोटल भाग होता है, टोटल कितने भाग हैं, टोटल यहाँ पे एक दो तीन चार और एक, पाँच भाग हैं, तो नीचे हो गया पाँच। तो आपको इसी तरह से बनाना है। क्या करना है, तो पहले आपको इस तरह का कोई चित्र बनाना है जिसमें कि आपको पांच भाग करने हैं, उसमें से दो भाग को रंग देना है। फिर बीच में जोड़ का साइन देने के बाद आपको एक और चित्र बनाना है जिनमें भी आपको पांच भाग करने हैं और उनमें से आपको एक भाग को रंग देना है।
इसी तरह से आपको एक और चित्र बनाने हैं जिनमें भी आपको पांच भाग रंग करने हैं और उनमें से एक और एक दो भाग गिन के आपको यहाँ पे इसमें रंग देना है और इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम जो है आपका स्क्रीन का थोड़ा सा लाइट बढ़ा लेते हैं। अब आपको ये अच्छा से दिख रहा होगा और साफ दिख रहा होगा। तो चलिए अब हमें इस सवाल को बनाना है। सवाल है दो बटा सात प्लस तीन बटा सात। तो फिर से इसमें वही करना है, क्या? तो सात नीचे दिया है तो हम सात भाग अपना कोई एक लेंगे, उसमें से सात भाग करना, तो फिर दो जोड़ है तुमको दो बार इतना ही बढ़ा लेना पड़ेगा। चलिए ले लिए। अब नीचे सात है तो हमें क्या करना है? जी हमें नीचे सात भाग इसमें करने हैं। तो चलिए सात भाग कर लेते हैं। एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात। आप इतने बराबर बराबर कीजिएगा। इसमें भी सात भाग करने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात भाग हो गए। अब इसे अच्छे से बराबर में कर लीजिएगा और बीच में क्या दिया है, जोड़ दिया है। तो देखिए पहले में कितने भाग को रंगना, जी बिल्कुल सही, पहले में दो भाग को रंगना है। तो चलिए पहले में दो भाग को रंग देते हैं। तो एक और एक पहले में मैंने दो भाग को रंग दिया। अब दूसरे में तीन भाग को रंगना है, तो एक भाग, दो भाग और एक तीन भाग को मैंने दूसरे में भी रंग दिया। तो ये मेरा दो बटा सात और तीन बटा सात हो गया। अब मैंने चित्र के मदद से इसका जवाब लिखना है। तो देखिए इसमें सात भाग था, तो अब के बाद जो इसका आंसर आएगा, मतलब जो बराबर में आएगा, उसमें भी कितने भाग होंगे? जी हाँ, उसमें भी कितने भाग होंगे? तो उसमें भी आपके सात ही भाग होंगे। तो आपको एक और इस तरह का बॉक्स ड्रॉ करना है, उसमें कितने पार्ट करने हैं? सात पार्ट। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक हो गया सात। आप इसे अच्छे से ड्रॉ कर लीजिएगा, मेरा यहाँ पे बराबर नहीं हो रहा है। तो चलिए, तो कितना हो गया यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे दो भाग को कलर किया है, यहाँ पे तीन भाग को कलर किया, तो टोटल कितने होंगे? टोटल पाँच भाग हो गए। तो यहाँ पे हमें टोटल पाँच भाग को कलर करना है। एक भाग हो गया, दो, तीन, चार और एक पाँच। तो इसी में देखिए मैंने पाँच भाग को कलर किया, दो भाग खाली रह गए। तो जब हम इसे भिन्न के रूप में लिखेंगे, क्या करेंगे, जब इसे भिन्न के रूप में लिखेंगे तो क्या होगा? तो आपको बताए थे और ये बताए थे कि जितने भाग को कलर किया होता है उसे हम ऊपर में लिखते हैं। तो देखिए मेरे यहाँ पे पांच भाग कलर है तो मैंने पाँच को ऊपर में लिख दिया और टोटल सात है तो सात को मैंने नीचे लिख दिया, तो आंसर हो गया पाँच बटा सात। तो आपको इसी तरह से अच्छे से बना लीजिएगा। तो चलिए अब अगला सवाल को देखते हैं, जो कि है मेरा सवाल नंबर तीन। आप लोग मेरे साथ सवाल पढ़िए।
सवाल में दिया गया है कि नीचे दिए गए असमान हर वाले भिन्नों को जोड़कर के जोड़ को चित्र की मदद से कीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमें कुछ भिन्न दिए गए हैं और उन भिन्नों को हमें चित्र की मदद से करना है। तो जैसा मैंने पिछले क्वेश्चन में किया, इसमें भी सेम वैसे ही करेंगे। देखिए इसमें पहले भिन्न में तीन भाग को रंगा गया है, दूसरे भिन्न में चार भाग को रंगा गया है। तो चार और तीन कितने हो गए? सात। जी बिल्कुल सही। तो इनमें से हम सात भाग को रंगेंगे। तो चलिए सात भाग को रंगते हैं। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि रंगने में आसानी हो। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात। देख सकते हैं इनमें मैंने सात भाग को कलर कर दिया है। तो ये चार और तीन सात यहाँ पे हो गए। अब चलिए अब इसे देखिए, यहाँ पे मैंने सात भाग को कलर किया है, तो यही मेरा आंसर इसमें होना चाहिए। अब चलिए इसे भिन्न के रूप में लिखते हैं, इसे भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे, चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो इसे भिन्न के रूप में लिखने से पहले तो देखिए मैंने इसमें सात भाग को कलर किया, तो ऊपर में क्या लिखूंगा, तो ऊपर में बिल्कुल सही ऊपर में सात लिखूंगा। तो ऊपर मैंने सात लिख दिया। और अब देख सकते हैं टोटल यहाँ पे मेरे पास बारह भाग हैं, तो नीचे मैंने बारह लिख दिया। तो इसका आंसर हो गया सात बटा बारह। आप इसे समझ चुके होंगे। तो चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। देखिए यहाँ पे सिंपली हमको दिया है कि निम्न जो सरल भिन्न है उनको जोड़िए। तो शायद आप लोग भिन्न का जोड़ जानते होंगे, और यदि नहीं जानते हैं तो चलिए यहाँ पे देखिए कैसे भिन्न के जोड़ को हम लोग बनाते हैं। देखिए भिन्न के जोड़ में को बनाने से पहले नीचे जितने भी चीज़ रहते हैं, जैसे कि देखिए यहाँ पे दो है, तीन है और चार है, तो नीचे जो रहते हैं हम उनका एलसीएम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करूँगा मैं, तो यहाँ पे दो, तीन और चार का एलसीएम निकाल लूँगा। आप लोग एलसीएम निकालने के लिए जानते हैं। तो दो, तीन और चार का मैंने एलसीएम निकाल लिया। फिर उनके बाद आपको बताए होंगे, जो आपको पढ़ाए होंगे, नहीं बताए तो देख लीजिए कि देखिए जब हम एलसीएम लेते हैं तो उनमें से हम भाग देते हैं कि कोई ऐसा चीज़ है जो कि इन तीनों में से किसी दो को भाग दे सके। तो आपको पता है कि दो जो है वो दो को भी भाग देगा और चार को भी। तो दो से दो एक बार में तीन को भाग देगा नहीं, तो तीन का तीन लिख देंगे और ये दो। अब देखिए कोई चीज़ है जो भाग दे सकता है, तो बोलिएगा नहीं, ऐसा कोई चीज़ नहीं है जो भाग दे पाएगा, तो फिर हम आपको सबको गुना कर देंगे। तो चलिए गुना करते हैं। तो दो गुने एक दो होता है, फिर दो तिया छः और छः दूनी बारह। तो मेरा लॉसा कितना आ गया? जी बिल्कुल सही, मेरा लॉस आ गया बारह। तो आप यहाँ पे नीचे लिख दीजिएगा बारह लिख दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो नीचे है कितना है दो, और यहाँ पे है बारह, तो दो का पहाड़ा पे पढ़िए कब तक, जब तक बारह नहीं आ जाए। तो पता है कि छः घर में आता है बारह, तो मैंने छः लिख दिया और गुना दे दिया। देखिए ऊपर में कितना एक, तो एक लिख दिया। फिर बीच में देखिए जोड़ है तो मैंने जोड़ का साइन दे दिया।
अब तीन है, तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे तो चार घर में बारह आएगा, तो चार लिख दिया। फिर गुने ऊपर में देखिए तीन के ऊपर में एक है तो एक दे दिया। फिर बीच में क्या है, बीच में जोड़ है। फिर देखिए चार है तो चार का पहाड़ा में तीन घर में आएगा, गुने एक मैंने दे दिया, तो मेरा ये है। चलो अब उससे गुना कर लें। देखिए छः को जब एक से गुना करेंगे छः आएगा, चार को एक से गुना करेंगे चार आएगा, तीन को एक से गुना करेंगे तीन आएगा और नीचे बटा मेरा बारह है। जब आपसे जोड़िएगा तो छः प्लस चार प्लस तीन बराबर होता है तीन दस और तीन तेरह। तो इसमें आपका आंसर आ जाएगा तेरह बटा बारह। आपका आंसर तेरह बटा बारह, तो ये मेरा आंसर होगा तेरह बटा बारह। तो आप इसी को इसी तरह से यहाँ पे जो आपको खाली जगह दिए गए हैं आप इनमें से बना लीजिएगा। तो चलिए अब ख नंबर देखते हैं। ख नंबर ये रहा आपके स्क्रीन पे। तो ख नंबर में दिया गया है दो बटा तीन, तीन बटा चार और चार बटा पाँच। तो मैंने आपको एलसीएम पता निकालना सिखा दिया। तो चलिए यहाँ पे डायरेक्ट करते हैं, आप लोग अपना एलसीएम निकाल लीजिए। तो देखिए जब पाँच, चार और तीन का जब एलसीएम निकालते हैं तो इसका एलसीएम आता है साठ। कितना आता है? साठ। अब देखिए तो तीन से साठ को भगा देंगे तो वो पता है तीन से साठ को जब भगा देते हैं तो बीस बार में जाता है। तो बीस बार में साठ गया, फिर क्या देते हैं जी, गुना देते हैं, ऊपर में दो है तो दो दिए। फिर क्या देंगे जी, बिल्कुल सही, फिर देंगे जोड़। फिर नीचे चार है तो चार से साठ को भगा देंगे तो पंद्रह घर में जाएगा, पंद्रह चौके साठ होता है। ऊपर में तीन है तो गुने तीन, फिर बीच में दे दिए प्लस। अब देखिए नीचे पाँच है, पाँच से जब साठ को भगा देंगे तो बारह घर में जाएगा, बारह पंचे साठ, और ऊपर में चार है तो चार से गुना कर दिए। अब जब इसे गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो बीस दूने चालीस होता है, पंद्रह गुने तीन पैंतालीस होता है और बारह गुने चार अड़तालीस होता है। और यहाँ पे बटा में कितना है, तो बटा में मेरे पास है साठ। तो जब आप इसे जोड़िएगा तो चालीस और पैंतालीस पचासी होगा, सॉरी यहाँ पे प्लस होगा, चालीस और पैंतालीस पचासी होगा, तो पचासी और चालीस एक सौ पच्चीस और आठ एक सौ तैंतीस आएगा। तो इसका आंसर कितना आएगा जी हाँ, इसका आंसर आएगा एक सौ तैंतीस बटा साठ। तो इतना लिखने के बाद आप बराबर में क्या लिखिएगा, एक सौ तैंतीस बटा साठ। तो चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं जो कि है मेरा सवाल नंबर ग। आप लोग इसे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इसमें भी है पाँच बटा सात, दो बटा तीन, तीन बटा चार। इसमें भी जब हम एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम मेरा आएगा एट्टी फोर। कितना आएगा, एलसीएम आया एट्टी फोर। फिर वही काम करेंगे, सात सौ एट्टी फोर को भगा देंगे, तो पता है कितने बार में जाएगा, बारह बार में। फिर ऊपर में पाँच है तो पाँच से गुना किए बीच में प्लस तीन से जब ऐसे भगा देंगे तो ये अट्ठाईस बार में जाएगा। ऊपर में दो है तो दो से गुना किए बीच बीच में प्लस। अब जब चार से इसे भगा देंगे तो इक्कीस बार में जाएगा, ऊपर में तीन है तो गुने तीन।
अब जब इसे गुना कीजिएगा तो को पता है कि बारह को साठ से गुना करेंगे तो बारह को पाँच से करेंगे तो बारह पंचे साठ। अट्ठाईस को जब हम दो से गुना करते हैं तो अट्ठाईस गुना दो होता है छप्पन, और जब इक्कीस को तीन से गुना करते हैं तो ये होता है तिरसठ, और नीचे मेरा बटा में है कितना है तो बटा में देख सकते हैं, नीचे मेरा बटा में है चौरासी, एट्टी फोर। तो जब आप इसे जोड़िएगा तो साठ और छप्पन एक सौ सोलह होता है, और एक सौ सोलह और तिरसठ वन सेवेंटी नाइन एक सौ उनासी होगा। तो कितना हो गया वन सेवेंटी नाइन एक सौ उनासी बटे चौरासी। तो अब इस तरह से बना दीजिएगा और इसका आंसर आ जाएगा एक सौ अस्सी बटे चौरासी। तो अब इसे अच्छे से बना लीजिएगा। तो चलिए अब अगला सवाल देखते हैं जो कि मेरा अंतिम सवाल होने वाला है। इसमें दिया कि अनुचित भिन्नों को जोड़िए। देखिए आप लोग पहले भिन्न पढ़ चुके हैं, उचित भिन्न और अनुचित भिन्न। यहाँ पे मैं इसे कुछ ज़्यादा नहीं बताऊंगा। तो चलिए डायरेक्ट हम सवाल बनाते हैं। तो देखिए पाँच चार और तीन का जब एलसीएम निकालते हैं तो पिछले सवाल में बता चुके हैं कि पाँच चार और तीन का एलसीएम आता है साठ। तो इसका एलसीएम कितना आ गया, साठ आ गया। फिर आपको पता है कि नीचे जो रहता है, नीचे पाँच है तो साठ को भगा देंगे, तो आपको पता है कितना बार में जाएगा जी, बारह बार में जाएगा, बारह बार में गुने ऊपर में सात था तो गुने सात, फिर बीच में प्लस था, फिर नीचे चार है, चार से जब साठ को भगा देंगे तो पंद्रह बार में जाएगा, ऊपर में पाँच है तो गुने पाँच, फिर प्लस, और फिर जब तीन से भगा देंगे तो ये बीस बार में जाएगा, गुने ऊपर में चार है तो चार। अब चलिए इसे गुना करते हैं तो बा-, तो बारह को जब सात से गुना करेंगे तो आएगा चौरासी, पंद्रह को जब पाँच से गुना करेंगे तो आएगा पचहत्तर, और बीस को जब चार से गुना करेंगे तो आएगा अस्सी। और देखिए नीचे मेरा पहले से साठ था तो इतना मेरा हो गया। तो चलिए अब इसे जोड़ लेते हैं। तो जब आप इसे जोड़िएगा तो आंसर आएगा, देखिए चौरासी और पचहत्तर वन फिफ्टी नाइन एक सौ उनसठ होता है, और फिर अस्सी जब जोड़ेंगे तो वन फिफ्टी नाइन प्लस अस्सी टू थर्टी नाइन होगा। तो जोड़ने पे कितना होगा, तो यहाँ जोड़ने पे ये टू थर्टी नाइन हो रहा है, two thirty nine by sixty. तो इसका आंसर आ जाएगा, आप इसे जब बनाइएगा तो लास्ट में इसका आंसर आएगा two thirty nine by sixty. इसे चलिए ख नंबर भी जल्दी से बनाते हैं। तो ख नंबर में भी दिया है छः बटा पाँच प्लस नौ बटा दो प्लस सात बटा तीन। तो देखिए जब पाँच दो और तीन का जब एलसीएम निकाल लेंगे तो इसका एलसीएम आएगा तीस। तो पाँच से तीस को भाग देंगे छः बार में जाएगा, फिर ऊपर में छः है तो छः से गुना, दो से भाग देंगे तो पंद्रह बार में जाएगा, फिर ऊपर में नौ है तो नौ से गुना। उसके बाद उसके बाद है तीन, तीन से जब भगा देंगे तो दस बार में जाएगा और ऊपर में सात है तो गुने सात। और जब इन सबको गुना करेंगे तो कितना होगा, तो छः को छः से जब गुना करेंगे छः छः छत्तीस होता है। पंद्रह को जब नौ से गुना करते हैं तो आपका एक सौ पैंतीस होता है और दस को जब सात से गुना करते हैं तो सत्तर आता है और नीचे मेरा बटा तीस है। तो चलिए जब इसे जोड़ेंगे तो आएगा एक सौ पैंतीस प्लस सत्तर दो सौ पाँच और छत्तीस दो सौ इकचालीस। तो ये मेरा आंसर आ गया दो सौ इकचालीस बटा तीस। तो इसमें इसका आंसर होगा दो सौ इकचालीस बटा तीस। तो चलिए इसी तरह मैं अगला सवाल भी देख सकते हैं। अपना जो मेरा अंतिम सवाल है सवाल नंबर ग। तो चलिए इसमें दिया है तीन बटा दो, पाँच बटा तीन और सात बटा चार। आपको एलसीएम बनाने निकालने के लिए सिखा चुके हैं। तो जब आप इसका एलसीएम निकालिएगा तो इसका एलसीएम आएगा ट्वेल्व, मतलब कि बारह। तो जब दो से बारह को भगा देंगे, छः बार में ऊपर में तीन है तो तीन से गुना कर दिए, तीन से जब भगा दिए बारह को तो चार घर में ऊपर में पाँच है तो पाँच से गुना कर दिए, चार से गुना कीजिएगा तो तीन बार में जाएगा और ऊपर में सात है तो सात से गुना। और जब आप इसे गुना करने के बाद इसे जोड़िएगा तो इतना गुना कीजिएगा तो छः तिया अठारह होता है, पाँच चौक बीस होता है और सात तिया इक्कीस होता है। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा बारह है। तो आप इसे अब जोड़ लीजिए, तो जोड़ने पे ये आपका आएगा अठारह और बीस अड़तीस, अड़तीस और इक्कीस फिफ्टी नाइन, उनसठ बटा बारह इसका आंसर हुआ। तो नीचे इसका आंसर आएगा उनसठ बटा बारह। तो यहीं पे मेरा ये पेज सत्ताईस समाप्त होता है। तो अगले वीडियो हम पेज अट्ठाईस को देखेंगे। और हाँ, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही इसे अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी इन वीडियो से उन्हें जो विद्यालय में पुस्तक दी गई है उन पुस्तक को वो अच्छे से भर सकें। तो चलिए अब तक अगले वीडियो में मिलेंगे अपना अगला चैप्टर अभ्यास कार्यपत्रक चौबीस और पेज नंबर अट्ठाईस के साथ। तो चलिए तब तक के लिए गुड बाय।